नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ रोहित कुमार। यूपी में सांप्रदायिकता की खबरें कोई नई बात नहीं है। आए दिन ऐसी घटनाएं सामने आती रहती हैं। ऐसे में एक और चौंकाने वाली खबर यूपी से सामने आ रही है, जहां उत्तर प्रदेश के Bareilly जिले में सोमवार यानी कि 3 जून 2024 को सांप्रदायिक तनाव की खबर सामने आई। यहां एक हिंदू परिवार पर मुस्लिम भीड़ द्वारा पत्थरबाजी की गई। इस दौरान महिलाओं और बच्चों को भी निशाना बनाया गया। डर के कारण पीड़ित परिवार के लोग काफी देर तक खुद को घर में बंद रखा। पीड़ित परिवार एवं हिंदूवादी संगठनों ने हमलावरों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक घटना Bareilly जिले के थाना क्षेत्र फरीदपुर की है। नई बस्ती रेशम बाग इलाके की रहने वाली अंजलि नाम की महिला ने सोमवार को पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी। पीड़िता ने बताया कि उसके घर के आसपास मुस्लिम समुदाय के लोग रहते हैं। सोमवार को उसका बेटा घर के बाहर खेल रहा था। इस दौरान उसकी मुस्लिम समुदाय के कुछ बच्चों से कहासुनी हो गई। शिकायत में महिला ने आगे बताया कि बच्चों की इस कहासुनी के बीच कुछ ही देर में मुस्लिम पक्ष के लोग जमा हो गए और उन्होंने अंजलि के घर पर हमला कर दिया। हमलावर भीड़ अंजलि के घर में घुसने पर आमादा थी। इस दौरान दर्जनों लोगों ने एकजुट होकर अंजलि के घर पर पत्थरबाजी की। खुद को बचाने के लिए पीड़िता का परिवार घंटों घर को बंद करके बच्चों सहित दुबका रहा। घर से ही पीड़िता ने बाहर किसी काम से गए अपने पति को कॉल किया। बाद में मामले की सूचना पुलिस को मिली। पुलिस ने फौरन ही घटनास्थल पर पहुंचकर हालात को काबू किया। पीड़िता की तहरीर पर फिलहाल केस दर्ज कर लिया गया है। पीड़िता के साथ विश्व हिंदू परिषद ने आरोपियों पर कड़ी कार्रवाई की मांग की है। VHP के नगर अध्यक्ष सोमपाल राठौड़ ने कहा है कि अगर आरोपितों पर कड़ी कार्रवाई नहीं की गई तो हिंदू संगठन सड़कों पर उतरकर आंदोलन करेगा। घटना के बाद कई हमलावर फरार बताए जा रहे हैं। पुलिस ने हमलावरों को चिन्हित करके गिरफ्तारी के प्रयास शुरू कर दिए हैं। 2021 तक उपलब्ध एनसीआरबी के वार्षिक डेटा को ध्यान में रखते हुए 8 साल की कट ऑफ निकाली गई है, जिसकी रिपोर्ट पिछले साल अगस्त में केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा जारी की गई थी। यह ध्यान रखना उचित है कि निष्कर्ष ऐसे समय में आए हैं जब भाजपा शासित हरियाणा में नूंह पिछले सप्ताह की सांप्रदायिक हिंसा से उबर रहा था। एनसीआरबी के आंकड़ों के अनुसार 2014-2021 की अवधि में सांप्रदायिक एंगल वाले तिरपन हत्यारों के साथ दिल्ली राज्य में सबसे अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। इससे पहले 2006-2013 की अवधि में तिरसठ हत्याओं के साथ उत्तर प्रदेश इस सूची में शीर्ष पर था। इसके अलावा यदि वर्ष 2000 के बाद के आंकड़ों पर विचार किया जाए तो 2002 में सांप्रदायिक उद्देश्यों की वजह से लगभग 308 हत्याओं के साथ मरने वालों की संख्या सबसे अधिक थी। उस वर्ष 276 मामलों के साथ गुजरात इस सूची में शीर्ष पर था। बता दें कि बीते सालों में हिंदुओं के प्रति हिंसा की घटनाएं लगातार बढ़ी हैं और ये आंकड़े भले थोड़े पुराने हैं, लेकिन इससे मौजूदा हालात का पता लगाया जा सकता है।
फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।